वेलकम बैक स्टुरेंट्स और आज जो चैप्टर हम पढने वाले हैं इस चैप्टर का नाम है एड्जेक्टिफ तो हम एड्जेक्टिफ के डेफिनेशन को पहले चानते हैं एड्जेक्टिव हम उसे कहते हैं जो नाउन को डेस्क्राइब करते हैं मतलब एड्जेक्टिव is the word which describes the noun ठीक है अगर हम बोलते हैं this is a beautiful flower तो मतलब flower noun है flower कैसा है बहुत सुन्दर है इस चीज को कौन डेस्क्राइब कर रहा है beautiful यह वार डेस्क्राइब कर रहा है इसलिए beautiful यहां पर adjective है तो अब हम सीथे चलते हैं कितने type के adjective होते हैं उसके ओपर तो यहां पर total eight type के adjective है पहला adjective का नाम है proper adjective उसके बाद आता है descriptive adjective qualitative और attributive adjective इसके बाद आता है quantitative adjective फिर आता है numeral adjective फिर demonstrative adjective distributive adjective interrogative adjective और possessive adjective अब हम one by one इसके definition को जानेगे देखो पहला है proper adjective, proper adjective क्या है proper adjective is one derived from a proper noun proper adjective वो adjective होता है जो proper noun से लिया जाता है जैसे यहां पर example जैसे दिया गया है देखो, example को देखो अच्छी the English language तो देखो यहां पर यहां पर language मतलब भाशा यह एक noun है और यह जो English है यह भी एक proper noun है क्योंकि English एक भाशा का नाम है English के द्वारा एक भाशा या जाती को हम modify करते हैं हम उसको बारे में बताते हैं describe करते हैं तो यहां पर English एक proper noun है उसके साथ साथ English यहां पर एक proper adjective भी है क्योंकि English यह वाड है यह इस language यानि कि भाशा को यह क्या करता है इस भाशा को describe करता है कौन सा language? English language जैसे देखो, इधर देखो The Indian Ocean यानि कि भारत महासागर अब हम एक चीज़ बताते हैं इस ओशन है, समुद्र यह तो noun है अब यह Indian क्या है? Indian यह है adjective प्रोपर adjective क्योंकि India एक प्रोपर noun है एक देश का नाम है उससे यह adjective लिया गया है मतलब इंडिया के साथ एन लगा के इस प्रोपर noun को adjective बनाया गया है इसलिए यह हुआ है Indian अब शमुद्र कौन सा है? Indian उससे नहीं यह भारत महासागर यह इंडियान वर्ड है यह एक प्रोपर adjective है क्योंकि इंडिया नाम के प्रोपर noun से इसको लिया गया है और adjective बनाया गया है इसके बाद The Victorian Attitude यानि के Victorian मान सिखता Victoria क्या है? Victorian लिया गया है Victoria से Actually, England की राणी The Victoria और उनके समयकाल को Victorian age कहां जाता था यानि Victorian समयकाल और उस समय लोगों की मान सिखता को बोला जा रहा है Victorian Attitude Attitude तो noun है लेकिन कैसा attitude? Victorian attitude Victorian word आया कहां से? Victoria से तो यह Victoria क्या कौन सा noun है? Proper noun तो फिर proper noun से आया Victorian यह कौन सा adjective होगा? Proper adjective Clear? इसके बाद आते हैं descriptive, qualitative और attributive, adjective जिसको हम बोलते हैं adjective of quality यानि कि जो adjective किसी गुन के बारे में बताता है उसको हम descriptive, qualitative, attributive या adjective of quality बोलते हैं is one that shows the kind and quality of a person or thing किसी वेक्ति या किसी बस्तू के kind और quality के बारे में ये बताता है हम उधारन के रूप पे लेने a brave person ध्यान से देखो इसको a brave person तो एक वेक्ति है और वो साहसी है इस वेक्ति के गुन के बारे में बताता है ये साहसी होना इसका गुन है तो ये brave एक adjective है और कैसे adjective है? ये है adjective of quality क्यूँकि ये गुन बता रहा है इसे descriptive या qualitative या attractive आs adjective of quality बोल सकते है बूसरा है beautiful child यह दिखने में कैसा है, तो इसका दिखता कैसा है, इसको डिसक्राइब कर रहा है, इस चाइल को डिसक्राइब कर रहा है, इसका वरनन कर रहा है, इसलिए beautiful क्या हुआ? adjective हुआ, कौन सा adjective हुआ? descriptive adjective, इसके बारे मैं बोले, quality adjective, adjective, adjective of quality, या attributive adjective, जैसे mother, careful mother, जो आपने बच्चों का बहुत ख्याल लगती है, तो मदर तो नाउन है, इस नाउन को कौन सा वर्ड डिसक्राइब कर रहा है, मदर इस नाउन को ये वर्ड कियारफूल ये डिसक्राइब कर रहा है, इसलिए कियारफूल एक एड्जेक्टिव है और ये डिसक्रिप्टिव ए क्योंकि इसको रिस्क्राइब कर रहा है और यह गुन के बारे में बोल रहा है कि मदर जो है बहुत केरफुल होती है ठीक है वो खयाल लगती है बहुत बच्चों का अजेक्टिव पॉलिटी ठीक है इसके बाद यह देखो जो एजेक्टिव किसी परीमान के बारे में बताता है जो किसी चीज के परीमान के बारे में बताता है उसको हम क्वांटिटी एजेक्टिव बोलते है इसके दुआरा क्वांटिटी परीमान समझाया जा रहा है तो कोई भी एपल नहीं खाया है तो कोई भी यह परीमान होता है जैसे ही एट मच ब्रेड उसने बहुत सारा ब्रेड खा लिया है तो कितना सारा बहुत सारा यह मच एक परीमान को बताता है इसलिए ये quantitative adjective है इसके बाद you drink little milk तुमने थोड़ा सा दूद पिया तो थोड़ा सा ये परिमान को समझाता है इसलिए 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 कहां जाता है quantitative adjective या adjective of quantity इसके बाद आते हैं अगले adjective की ओर इस adjective का नाम है numeral adjective numeral adjective is one that shows the number or serial order of person's things they are further divided into two main clauses इसका मतलब है कि numeral adjective जो होता है ये numeral adjective हमें संख्या बताता है या हमें serial number बताता है ठीक है तो एक संख्या बताने वाला adjective numeral adjective होता है ठीक है अब हम देखते हैं के जो definite numerals show some exact number they are of three kinds तो definite numeral कितना है definite numeral definite numeral बता बता देगा आपको और indefinite numeral मतलब संख्या आपको नहीं बताया पाएगा तो आप पूरा संख्या परिमान तो बता देगा लेकिन संख्या नहीं बता पाएगा अब हम आपको एक चीज़ बताते हैं यह जो definite numeral है मतलब जो संख्या बताने वारा numeral है इसमें भी विभाजन है इसको हम तीन कैटेगरी में इसको डिवाइड करते हैं पहला है कार्डिनल दूसरा है ओर्डिनल तीसरा है माल्टिप्लिकेटिप्स अब हम इसको बताते हैं देखो तो फिल फिल थे संख्या अगर हम बोलते हैं के आई हव तो पेंस मेरे पास दो पेंधे तो तो दो पेंधेन मतलब नाउन कितने ब्न है दो पेंधे मतलब मेरे पेंधका मतलब नाउन का संक्या बता रही है दो पें Влад şu me we can audio ce what this Daishaul您 ordinal Obama लिए मनतलब करम बीक पास्ट इक है क्रश्ट में एक 1, 2, 3 and 4 फेद एक रेस औरहा है रेस में एक रैस में कवड़ एक तरह कारे एक एक रेस में थाधर बीच्छ औरह रहा है तो किसी प्हरंड क्लास का करस्थ बोयस है क्लास का ह् फस्थ वोऊ है तो इसे हम कहते है अुडर को समझाता है तो इसे हम कहते हैं तो इसे हम कुछाता है walks इसको ना तो कोई order बता रहा है यह single, double, triple लेकिन हम समाच सकते है single मतलब 1, double मतलब 2 दुगना और triple मतलब तुगना तो definite numerals का third part है उसे हम कहते हैं multiplicatives और यह multiplicatives जो होते हैं जिसे हम single, double, triple इस तरीके से बोल रहा है यह एक multiplication कितना गुना हम बोलते हैं इतना गुना दो गुना, त यह जो होता है यह हम कह रहे हैं इसको के definite numerals नी numeral adjective इसके दोरा संख्या को एकदम exact बताया जा रहा है देखो इससे पहले adjective और quantity जो हमने पढ़ा था इसमें हमने किसी भी संख्या के बारे में हमने नहीं बताया था लेकिन परीमान हम कुछ नहीं बताते थे लेकिन परीमान क अगर संख्या के माध्ध्यम से प्रकास कर दे किसी चेगे पर तो वो numeral adjective हो जाता है चीक है इसके माद आता है indefinite numerals मतलब जहां पर संख्या नहीं बताया जाता है do not show exact number जैसे all, some, enough, none, many, few, several, there are few students in the class तो class में महत कम student है there are many people in the hall अब कितने संख्या है यह तो नहीं बताया जाता है और कितने संख्या एक बता दिया जाता है तो वो numeral पर definite numeral में आ जाता है ठीक है लेकिन संख्या यहां पर बताया नहीं जा रहा है यहां पर ज़स्ट बोला जा रहा है that there are many people and there are several people in that room तो many people in that room इसका मतलब संख्या बहुत सारे लोग हैं लेकिन संख्या नहीं बताई गई है इसे हम indefinite numeral बोलता है क्योंकि यहां पर संख्या जो है वो फिक्ष्ट नहीं है इसके बाद a demonstrative adjective is one that points out which person or thing is mint this boy that person those men demonstrative adjective एक ऐसा adjective है जो किसी बेक्ती और किसी चीज की जो वो वेक्ती या चीज उसको point out करता है निर्देश करता है मतलब मैं बोल रहा हूं कि अगर हाथ उंगली उठा कर अगर किसी चीज को निर्देश करो दिखाऊ कि यह वहां पर है यह वहां पर है तो इसको आम demonstrative adjective बनता है actually demonstrative pronounces ऐसा हम बोलते है this person, that chair, this chair, that cat मैं आपको बता दूँ इस demonstrative adjective से चाड है this t-h-i-s उसका यह singular एक चीज मतलब अगर हम बोलते है this chair मतलब जो चेर मेरे सामने है और संख्या में एक है तो उसे this chair बोलते है अगर हम बोलते है that chair मतलब संख्या में एक चेर है और वो चेर मुझ से दूर है यह बाला पास में है और अगर हम सामने एक से अधिक चेर रहे तो क्या बोलेंगे these t-h-e-s-e these chairs और जो संख्या में बहुत सारे चेर मेरे दूर मेरे तो those chairs ठीक है तो यह this these or that those यह चाट टाइप के demonstrative adjective है demonstration माना यह याद रखना किसी चीज को point out करना निर्देश करना दिखाना इसके बाल आता है distributive adjective distributive adjective क्या होता है distributive adjective होता है is one that refers to each one of a number there are four in number each every either neither each every either neither यह है distributive adjective मतलब क्या मतलब है अगर संख्या में एक बताता है वो कोई adjective every student if every student has got the price मतलब हर एक student को every का मतलब हर एक होता है कि नहीं तो कोई adjective अगर संख्या को एक बताता है तो उसको हम distributive adjective बोलते है जैसे इसको मिला है या इसको मिला है मतलब एक चीज़ को हम बोलतो रहे हैं बहुत सारे लोगों में लेकिन निद्दिस कर रहे हैं सिफ एक चीज़ तो यह चार को आप याद रखना each every either neither यह distributive adjective है इसके बाद आता है interrogative adjective interrogative adjective मतलब इस adjective के द्वारा हम question पूछ रहे हैं उसको हम interrogative adjective बोलते हैं जैसे Whose pen is this? यह pen किसका है? What book is that? यह book किसका है? Which flower do you like the best? कौन सा flower तुम पसंद करते हो? देखो पेन यह noun है इसे पहले क्या है? Whose? Whose pen? किसका pen? इसका मतलब क्या हुआ? Whose pen is this? लास्ट में क्या है? interrogation mark है मतलब question mark है तो मतलब interrogative मतलब इसमें सवाल पुछा जाता है interrogation पुछा जाता है दूसरा adjective है कौन सा? यह है adjective noun है pen उससे पहले जो बैठता है तो यह whose pen? किसका pen? किसका pen है इसमें मतलब सवाल पूछ रहे हैं What book is that? यह कौन सा book है? तो हम सवाल पूछ रहे हैं और what book तो यह what जो है इस book के बारे में बता रहा है कौन सा book है यह तो जानते है और last में है positive adjective मतलब जिसमें आप अधिकार बता रहे हो The words my, our, your, his, her, its, their, when used before a noun are called positive यही अगर किसी noun के पहले use हो तो उसे हम positive adjective का रहे हो This is my pen, pen noun है, pen से पहले my है मतलब pen के उपर उस तुम्हारा अधिकार है तो my pen के उपर अधिकार जाता रहा है, इसलिए position जाता रहा है अधिकार जाता है, इसलिए adjective को कहा जा रहा है, positive adjective बस आज के लिए इतना ही